अब श्वेता चूंकि कोरोना वॉरियर है, मैं बता दूं दुनिया को कि मैं तो बड़ा इंप्रेस्ड हूं कि हम लोग स्टूडियोज में बैठे हैं, सनी भाई हम घर पर भी बैठते हैं, बड़ा एहतियात किया है, लेकिन इन इन तीन महीनों में श्वेता बाहर रही हैं और श्वेता ने बड़ी सारी रिपोर्टिंग की है और अलग अलग शहरों में भी गई हैं। तो पहले तो श्वेता आपके उस जज्बे को सलाम। I hope कि आपने भी टेस्ट कराए हो और I hope कि आपका टेस्ट नेगेटिव भी आया हो। लेकिन भारत और जो बाकी क्रिकेट प्लेइंग नेशंस हैं, स्पेशली आप इंग्लैंड को देखें, आप ऑस्ट्रेलिया को देखें, आप न्यूजीलैंड को देखें, शायद उन्होंने वो जो कर्व था उसको उल्टा कर दिया है। न्यूजीलैंड के पास कोई एक्टिव केस नहीं है, ऑस्ट्रेलिया के एक्टिव केसेस नीचे आ रहे हैं, इंग्लैंड कह रहा है कि हम पीक हिट करने के बाद नीचे वापस आ रहे हैं। सनी भाई, आज एक नई डेवलपमेंट हुई है, क्योंकि कल तक यह था कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया चाहता ही नहीं था कि इस साल वर्ल्ड टी ट्वेंटी हो, उसने आई सी सी को भी लिख दिया कि हम नहीं कराना चाहते हैं, हालांकि आई सी सी उसको मुलतवी करी जा रहा है। लेकिन आज ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने यह कह दिया है कि कोरोना के एक्टिव केसेस कम होते जा रहे हैं, जुलाई महीने से, अगले महीने से दस हजार लोग एक ग्राउंड में जा सकते हैं। वो कहते हैं जी चालीस हजार का मैदान में दस हजार लोग भी जा सकते हैं। इस डेवलपमेंट को आप कैसे देखते हैं वर्ल्ड टी ट्वेंटी के हवाले से? क्या वाकई में अक्टूबर नवंबर में होने वाला वर्ल्ड टी ट्वेंटी अब आपको मुमकिन दिखता है, जबकि उनकी सरकार ने यह कह दिया है कि अब थोड़े बहुत क्राउड को भी बिठा सकते हैं?
जी हाँ, हो तो सकता है, पर आपको ये भी ध्यान में रखना होगा कि सोलह टीमें जाएंगी, सोलह टीमें जाएंगी तो इसका मतलब हर टीम मैं समझता हूँ कुछ पचास या शायद उससे भी ज्यादा लोग लेके जाएंगे, क्योंकि एक तो आपकी स्क्वाड होगी चौदह या पंद्रह की स्क्वाड होगी, उसके साथ आप रिजर्व प्लेयर्स को भी ले जाएंगे, उसके साथ आपके सपोर्ट स्टाफ होंगे, शायद आपके आप हर एक टीम उनके साथ एक डॉक्टर ले जाती है, पर मैं समझता हूँ कि इस बार या तीन या चार डॉक्टर जाएंगे टीम के साथ। तो उन सब का देखभाल करना, उन सबको टेस्ट करना और उसके बाद में एक वर्ल्ड कप होना तो बड़ी डिफिकल्ट चीज है। मैं ये मैं ये नहीं कहता हूँ कि नामुमकिन चीज है, पर बिल्कुल ये कठिन है, बिल्कुल कठिन है। पर अगर ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट अगर उस पर कॉन्फिडेंट है कि वो कर सकते हैं और तो क्यों नहीं, तो हो सकता है बिल्कुल, क्योंकि ये टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप है, सब लोग देखना चाहते हैं और जैसे कि वर्ल्ड वर्ल्ड टूर्नामेंट जब बनती है तो सब लोग यही देखना चाहते हैं कि कौन वर्ल्ड चैंपियन है। तो मैं समझता हूँ कि ये हो सकता है अक्टूबर नवंबर में के लिए अभी अभी भी थोड़ा सा वक्त है, शायद इंडिया में भी ये जो कर्व है वो थोड़ा सा फ्लैटन हो जाएगा, तो ये हमें देखना होगा। ये तो अभी हम तो जून जून की बात कर रहे हैं और उसके लिए टूर्नामेंट के लिए और तीन महीने और भी है।
विक्रांत, क्योंकि स्पोर्ट्स एक्टिविटीज मुझे लगता है कि बहुत उबरने में मदद करते हैं लोगों को। हमेशा हमने देखा, देखिए ना, जब जब वो टेरर अटैक्स हुए थे उस समय भी जब क्रिकेट मैचेस होते थे, लोग आते थे देखने के लिए और उनको लगता था कि हमारी जीत हो रही है।
सही बात है,
तो क्रिकेट इंडिया के लिए स्पेसिफिकली अगले साल ओलंपिक्स भी अब किस तरीके से होंगे वो भी देखना होगा।
बिल्कुल
लेकिन सनी भाई, क्या ऐसा होता है कि जैसे चूंकि आपने एक फॉर्मेट खेला, तब तक एक नए फॉर्मेट का आविष्कार हुआ क्रिकेट में, आप वो खेलने गए, क्या उस तरह की तब्दीली रहेगी या उससे ज्यादा मुश्किल होगा क्रिकेटर्स को इन कंडीशंस में अडेप्ट करने के लिए? एक नए फॉर्मेट खेलने जैसा है या एक नई दुनिया जीने जैसा है?
एक नई दुनिया जीने जैसे, क्योंकि सबको आदत हो, होती है कि क्राउड, बड़े क्राउड के आगे खेलने की, क्राउड की जो चीयरिंग होती है, कभी कभी क्राउड आपको बू भी करता है, तो उसकी एक एक तरह की एक आदत बन जाती है। तो उससे अगर आप मतलब अगर कोई क्राउड नहीं हो तो वो खेलना थोड़ा सा मुश्किल बनेगा। मैंने मैंने सुना है कि एक वो आ, कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि कुछ ऐसी कुछ क्राउड की जो आवाजें होती है वो भी मैदान में कुछ आ, स्पीकर से वो कर करेंगे, पर वो जो मतलब लाइव एटमॉस्फेयर जो बनता है जहां पे आपको पता चलता है कि ये आ, आपके आपके जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने आपकी कंट्री के कलर्स पहनकर आपको चीयर करने के लिए आए हैं। आप आज आसपास देखते स्टैंड में देखते हो तो इंडियन टीम के लिए सारी ब्लूज दिखाई देती है, जब ऑस्ट्रेलिया खेलती है तो शायद वो पीले पीले सपोर्टर्स पीले शर्ट्स पहने हुए, तो वो एक चीज जिससे आप अपलिफ्ट होते, मतलब आपकी एक जो एक गेम आपकी एक अलग सी बनती है, वो शायद नहीं होगी। तो एक अलग नई सी दुनिया तो जरूर बनेगी क्रिकेट के लिए।